Hello everyone, welcome to Vision JRF। सबसे पहले तो आप सभी को प्यार भरा नमस्कार। सो, क्या हालचाल सबके, कैसे हैं आप सब लोग? उम्मीद करता हूं कि सब लोग अच्छे होंगे और आपकी स्टडीज भी सबकी अच्छी चल रही होंगी। दोस्तों, October में आपका एग्जाम शेड्यूल है rajasthan assistant professor का। तो सबसे बड़ा सवाल है कि क्या October तक हमारा syllabus पूरा हो पाएगा? सो गाइज, ये सवाल सब स्टूडेंट को परेशान कर रहा है कि सर कहाँ से शुरू करें और क्या पढ़ें क्या नहीं पढ़ें, समझ ही नहीं आ रहा है। पेपर वन में क्या पढ़ें, पेपर टू और पेपर थ्री, तीन पेपर आपके होते हैं जिसमें एक सब्जेक्ट और एक आपका जनरल पेपर, यानी पेपर वन और पेपर टू आपके सब्जेक्ट वाले पेपर होंगे और थर्ड पेपर होगा वो जनरल पेपर होगा। तो बहुत सारे स्टूडेंट हैं जिनकी क्वेरी आ रही है कि सर कहाँ से कवर करें। तो आज का जो सेशन रहेगा उसमें मैं आपको बताने वाला हूं कि अगर आपको October तक आपका syllabus कंप्लीट करना है, अच्छे से रिवीजन करना है, तो आप कहां से रिवीजन कर सकते हैं, क्या आपके सोर्सेस हो सकते हैं। तो सबसे पहले तो देखो, इस एग्जाम के पैटर्न को हम देखते हैं कि आपसे कौन-कौन से सेगमेंट है और क्या इसका पैटर्न है गाइस। तो RPSC assistant professor exam की मैं बात करूं तो आपके दोस्तों तीन पेपर होंगे, paper one, paper two and paper three, जिसमें पेपर वन और पेपर टू है वो आपके सब्जेक्ट के पेपर होते हैं, यानी आपका जो विषय है उसके पेपर होंगे, ठीक है। और जो तीसरा जो पेपर होता है वो जनरल स्टडीज ऑफ राजस्थान, यानी राजस्थान जनरल स्टडीज का पेपर है। तो पेपर वन और पेपर पेपर वन और पेपर टू की मैं बात करूं गाइस तो 75 और 75 मार्क्स के आपके पेपर होंगे ये, ठीक है। और पेपर थ्री की मैं बात करूं तो आपका 50 मार्क्स का रहेगा। अब यहां पे आप 75 और 75 मार्क्स के जो हैं, इनमें आपकी जो प्रश्न आने हैं दोस्तों वो आपके कितने आने हैं, डेढ़ सौ डेढ़ सौ क्वेश्चन आने हैं आपके, और इसमें आपके 100 क्वेश्चन आएंगे, ठीक है। तो अब इनको हम किस तरह से तैयार करें, कैसे इसका रिवीजन करें, तो इसके लिए दोस्तों आप सभी के लिए पेपर वन, पेपर टू और पेपर थ्री तीनों के लिए आपके लिए सेपरेट कोर्सेज हैं, वो आ चुके हैं JRF अड्डा ऐप पर। तो पेपर थ्री का जो हमारा कोर्स था सिलेक्शन बैच, वो तो ऑलरेडी आपका चल ही रहा है, और पेपर वन और पेपर टू हिस्ट्री का भी आपके लिए कोर्स है जो आ चुका है। अब जो हिस्ट्री का जो कोर्सेज है दोस्तों वो आपका एमसीक्यू बैच है, क्योंकि एमसीक्यू के थ्रू रिवीजन करना थोड़ा सा आसान है, है ना। अब हमारे पास में टाइम भी कम है, तो जितना हो सके उतना कम टाइम में हमें रिवीजन है वो करना है। तो इसके लिए दोस्तों आप सभी के लिए मैं बात करूं हिस्ट्री के लिए, तो हिस्ट्री के लिए आपके लिए आ चुका है पार्थ बैच। पार्थ बैच में क्या है कि कंप्लीट हिस्ट्री का syllabus है, पेपर वन और पेपर टू वो थ्रू द एमसीक्यूज है, उसको हम कवर करेंगे, और इसकी जो वैलिडिटी है इस कोर्स की वो आपकी टिल एग्जाम है गाइस। और ये जो कोर्स है वो आपको JRF अड्डा ऐप पे मिलेगा। इसकी शुरुआत हम 17 जुलाई है, से करने वाले हैं गाइस, ठीक है। साथ में दोस्तों आपका पेपर वन और पेपर टू है, ये भी आपको ऑलरेडी स्टार्ट हो चुका है। तो इसमें कंप्लीट पेपर थ्री जो है राजस्थान वाला, उसकी हम तैयारी कर रहे हैं, जहां पे आपको कंप्लीट Syllabus होगा, एक्सपीरियंस फैकल्टीज हैं, लाइव और रिकॉर्डेड क्लासेज हैं, इंग्लिश हिंदी मीडियम में है, प्रिंटेबल पीडीएफ है, नोट्स वगैरह है, वीकली डाउट सेशन है। साथ में दोस्तों आपको टेस्ट सीरीज भी मिल रही है, ठीक है। अगर आप पार्थ बैच लेते हैं और पार्थ बैच के साथ में पेपर थ्री भी लेते हैं तो टेस्ट सीरीज आपके लिए बिल्कुल क्या है, फ्री है गाइस, ठीक है। तो आप सभी के लिए अगर आप अच्छे से रिवाइज करना चाहते हैं, पेपर वन, पेपर टू और पेपर थ्री का कंप्लीट सॉल्यूशन है वो आपको एक ही जगह मिल जाएगा। अगर हिस्ट्री वाले स्टूडेंट है तो आपके लिए पेपर वन और पेपर टू भी है। अगर आपका अदर सब्जेक्ट है तो आपके लिए दोस्तों पेपर थ्री का जो कोर्स है वो अवेलेबल है। तो इन कोर्सेज के थ्रू आप अपना जो रिवीजन है, अपना जो कोर्स है वो आसानी से कंप्लीट कर सकते हैं, कम टाइम में कर सकते हैं और आपको सारा का सारा प्रिंटेड मटेरियल, जो प्रिंटेबल मटेरियल है वो आपको पीडीएफ फॉर्म में दिया जाएगा। तो आपको घर बैठ के अच्छे से रिवाइज भी कर सकते हैं। साथ में प्रैक्टिस के लिए आपके लिए टेस्ट सीरीज अवेलेबल है पेपर थ्री की। तो ऐसा करके आप अपना रिवीजन है वो टाइमली कंप्लीट कर सकते हैं। और ये सारी चीजें आपको कहाँ पे मिलने वाली हैं, ये सब आपको मिलने वाला है JRF अड्डा ऐप पे। इस ऐप को इंस्टॉल करेंगे तो आपको एपी वाले सेगमेंट में जाना है, एपी वाले में rajasthan assistant professor, और यहाँ पे आपको मिलेगा हिस्ट्री पेपर वन, पेपर टू और पेपर थ्री। और अकेला अगर पेपर थ्री का लेना चाहें तो यहाँ पे जनरल पेपर थ्री का कोर्स आप ले सकते हैं, ठीक है। यहाँ से जाके आप अपना कोर्स है उसको परचेज कर सकते हैं। तो इस तरीके को अपना के या इस वे से आप अपना पूरा का पूरा रिवीजन है वो कर सकते हैं, टाइमली रिवीजन है वो आप कर सकते हैं October तक। वैसे तो देखो कंप्लीट चीज़ों को पढ़ना मुश्किल है, लेकिन अगर आप एमसीक्यूज के थ्रू करते हैं तो चीज़ें हम थोड़ी सी फास्ट कवर कर सकते हैं, रिवाइज अच्छे से कर सकते हैं। और पेपर थ्री का आपका फुल फ्लेज बैच है वो चल ही रहा है, टेस्ट सीरीज आपकी चल रही है, ठीक है जी। तो ये एक इन्फॉर्मेटिव सेशन था जो आपको बताना था कि आप कैसे कम टाइम में इतने बड़े Syllabus को आप कवर कर सकते हैं। तो हमारे बैचेज के साथ में आप अपना Syllabus है उसको कवर कर सकते हैं। अगर आपने चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो जल्दी से सब्सक्राइब कर लीजिए, जिससे कि आपको रेगुलर बेसिस पे notification मिलते रहें। लाइक एंड शेयर कर दीजिए, ठीक है, जिससे कि <clears throat> बाकी लोगों तक भी ये जो सेशन है वो पहुंच सके और उनको भी इन कोर्सेज का बेनिफिट हो। सो गाइज आज के लिए इतना ही है। Thank you so much, bye bye, take care and keep smiling, keep learning.